अस्थमा की रोगी जिने सांस से जुरी तकलीफ ज्यादा होती है उनके लिए सिंघाड़ा बेहत फाइदे मंद है डॉक्टर्स का कहना है कि अगर नियमित रूप से यानि के रेगुलर आप सिंघाड़ा खाते हैं तो आपकी सांस वली तकलीफें सारी समाप तो होने वाली है एलशम से भरपू सिंघाड़ा आपकी हड़ियों में जान डालने का काम करता है आगे चलकर आप इससे ऑस्ट्रिपोरोसिस या अर्थलाइटिस यानि के गठिया से बच सकते हैं हड़ियों के अलावा ये आपके दांत और आंक के लिए भी बहुत ज्यादा फाइदी मंद ह सिंघाड़ा फटी एडियों को भी ठीक करने में बहुत जादा उपयोगी माना जाता है शरीर के किसी भी हिस्से में दर्द या सूजन से रहत पाने के लिए भी आप इसका पर्योग कर सकते हैं अगर आपकी एडिया काफी फटी है तो इसको पीस करके इसका पेस्ट बनाए और अपनी एडियों पर लगा लिए जिए बहुत जल्दी से आराम मिल जाएगा आज की कैसा लगा है मुझे जरुन से बताईएगा